एयर इंडिया की फ्लाइट पेरिस से दिल्ली के लिए उड़ान भरी थी, लेकिन पायलट ने बीच रास्ते में जब फ्लाइट को उतारा उसके बाद से उसमें 180 पैसेंजर को छोड़ करके और ड्यूटी ओवर बोल करके चला गया। यात्री करीब 9 घंटे तक परेशान होते रहे, लेकिन कुछ यात्रियों को जो दिल्ली पहुंचना था उन्हें कुछ यात्री को बस से भेजा गया, तो कुछ यात्री प्लेन की जगह वह लोग अपनी निजी गाड़ी से गए। फ्लाइट की टिकट अगर बुकिंग कर रहे हैं सर्दियों के मौसम में तो खास ख्याल रखना जरूरी होता है। अगर फ्लाइट की टिकट बुकिंग कर रहे हैं तो अभी एयरपोर्ट पर या हर जगह विजिबिलिटी बहुत लो चल रहा, इसकी वजह से फ्लाइट ना तो लैंड सही समय पर हो रहा और ना ही सही समय पर टेक ऑफ हो रहा। और वही फ्लाइटें जो समय से लैंड और समय से टेक ऑफ नहीं हो पा रहा, वो फ्लाइटें सुबह और शाम की फ्लाइट है। मान लीजिए अगर आपने टिकट बुकिंग की है सुबह की फ्लाइट है, यानी सुबह 9 बजे तक की फ्लाइट है, तो वह डिले हो सकता है, टेक ऑफ होने में डिले हो जाएगा। यह फ्लाइट अगर रात में 7 बजे की बात की है, 8 बजे या 10 बजे, अगर 10 बजे तक की फ्लाइट है तो वह लेट हो सकता है। वही अगर लैंड होने वाली फ्लाइट है, सुबह में लैंड होने वाला हो या रात में लैंड होने वाला हो, वह फ्लाइट डिले भी हो सकता है या फिर उसे डाइवर्ट करके किसी और एयरपोर्ट के लिए भेजा जा सकता है। उसी तरीके से एक फ्लाइट पेरिस से दिल्ली के लिए उड़ान भरी, रात 9 बजे पेरिस से फ्लाइट उड़ान भरी और सुबह में 10:30 बजे दिल्ली पहुंचना था, लेकिन खराब मौसम की वजह से फ्लाइट दिल्ली की जगह जयपुर में सब दोपहर 12:30 बजे लैंड हुआ। और फ्लाइट लैंड होने के बाद में पायलट ने एयर ट्रैफिक कंट्रोल सिस्टम से उड़ान भरने के लिए क्लियरेंस का इंतजार करते रहा, लेकिन टाइम काफ़ी ज़्यादा हो गया और फ्लाइट की क्लियरेंस नहीं मिल पाया, जिसकी वजह से पायलट ने 9 बजे रात को ड्यूटी ख़त्म बता करके वह सभी यात्रियों को प्लेन में छोड़ करके ही चला गया। एयर इंडिया की फ्लाइट नंबर A I two zero two two जो रात को 10 बजे दिल्ली के लिए उड़ान भरा था, लेकिन 24 घंटे बाद भी यात्री दिल्ली नहीं पहुंच पाए। जब पायलट ने चला गया तो यात्री हंगामा करने लगे, जिसके बाद एयरलाइन के तरफ से एक बस का इंतजाम किया गया और करीब 60 आदमी बस से गए, तो कुछ यात्री एयरपोर्ट पर इंतजार करते रहे और कुछ यात्री अपनी निजी गाड़ी से गए। अभी के समय में जितनी फ्लाइटें उड़ान भर रहा है या लैंड हो रहा है वह काफ़ी लेट हो रहा है। अभी सर्दी के मौसम में 3-4 महीना ऐसे चलता रहेगा, इसीलिए अगर आपको टिकट बुकिंग करना हो तो दोपहर की फ्लाइट की टिकट बुकिंग करें या फिर दोपहर में लैंड होने वाली टिकट को बुकिंग करें, उसमें आपका समय बर्बाद नहीं होगा और रास्ते में आप फंसेंगे नहीं या फिर फ्लाइट को डाइवर्ट होने की चांसेस कम रहेगा।